Hello Friends, मैं हूं मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का स्वागत है। अभी बहुत ही फ्रेश पालक मार्केट में आ रहा है। वैसे तो बहुत सारी रेसिपी बनती है पालक की, पर आज जो मैं बना रही हूँ वो है palak paneer, जो बहुत ही फेमस रेसिपी है। मैं इसमें कुछ ट्रिक्स भी बताऊंगी जिससे आपका palak paneer बिल्कुल ग्रीन रहेगा और टेस्टी भी बनेगा। मैं बहुत ही इजी तरीके से palak paneer बना रही हूँ। इसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ 250 ग्राम पालक, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। सबसे पहले मैं पालक के पत्तों को ब्लांच कर लूँगी। इसके लिए मैंने एक बर्तन में पानी गर्म कर लिया है। अब मैं सारे पालक के पत्तों को इसमें डाल दूँगी। पानी हमें उतना ही लेना है जितने में पालक अच्छे से डूब जाए। अब मैं पालक के पत्तों को दो मिनट के लिए उबाल लूँगी। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। अब पत्तों को मैं चिल्ड वाटर में डाल दूँगी। ये बहुत ज़रूरी स्टेप है। इससे ये पालक के पत्ते ओवर कुक भी नहीं होंगे और पालक जो है वो बिल्कुल ग्रीन रहेगा। अब मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालकर एक स्मूथ पेस्ट बना लूँगी। इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें। मैंने यहाँ पर पालक का पेस्ट बना लिया है। अब मैं इसे साइड में रख देती हूँ। यहाँ पर मैं दो प्याज ले रही हूँ, जिसे मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है। ये सात आठ कली लहसुन है और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। इन सभी को मैं मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पेस्ट बना लूँगी। मैंने यहाँ पर प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट बना लिया है। अब मैं एक कढ़ाई को गरम कर लूँगी। इसमें मैं एक टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाल दी हूँ। अब इसमें एक टेबल स्पून Butt डाल दूँगी। ऑयल डालने से ये होता है कि Butt हमारा जलता नहीं है। Butt मेल्ट हो गया है तो मैं इसमें हाफ टी स्पून जीरा और एक तेज़पत्ता डाल दूँगी। जीरा चटक गया है तो अब मैं इसमें प्याज वाला पेस्ट डाल दूँगी। प्याज को मीडियम फ्लेम पर ही भूनें। एक ज़रूरी बात, प्याज को भी आप बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं भूनें, इससे भी हमारी सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाता है। प्याज को थोड़ा आराम आराम से भूनें ताकि हमारी सब्ज़ी का टेस्ट बिल्कुल परफेक्ट हो। ये देखिए, बातों बातों में हमारी प्याज भी बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गई है। तो अब इस स्टेज पे मैं सारे बेसिक मसाले डाल दूँगी। इसमें बहुत ज़्यादा मसाला नहीं पड़ता है। इसमें एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून कच्चा जीरा पाउडर।
हाफ टी स्पून मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर है। इन सबको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पर मैंने फ्लेम को लो रखा है क्योंकि हमारा मसाला सूखा है, वो जल जाएगा। और ये तीन मीडियम साइज़ के टमाटर का मैंने पेस्ट बना लिया है, अब वो डाल दूँगी। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और अब इसे अच्छे से भून लूँगी। जब टमाटर हमारा इस स्टेज पर आ जाएगा, यानी अच्छे से भून जाएगा, ये देखिए ये टमाटर हमारा अच्छे से भून गया है, तब इस स्टेज पर मैं ये पालक का पेस्ट इसमें डाल दूँगी। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसे लो फ्लेम पर थोड़ी देर के लिए ढककर पकने दूँगी। दो तीन मिनट हो गए हैं, मैं लिड हटा देती हूँ। मेरे पालक में अच्छा उबाल आ गया है। अब मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी, मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसमें दो टेबल स्पून घर वाली मलाई डाल दूँगी। मलाई से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब ये 200 ग्राम paneer है जिसे मैंने क्यूब में काट लिया था, अब ये भी डाल देती हूँ, मिक्स कर लूँगी इसे। अब इसमें वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला डाल दूँगी। एक दो बार इसे चला लेती हूँ। अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। अब मैं इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेती हूँ। मैंने इसके ऊपर एक क्यूब Butt डाला है, इससे इसका टेस्ट बहुत ही मज़ेदार हो जाता है। बहुत ही लजीज, बहुत ही टेस्टी ये हमारी palak paneer बनकर रेडी है। आप इसे naan, tandoori roti, फुल्के किसी के साथ भी खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार इसे खाएंगे ना तो इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। तो आप एक बार इसे घर पर ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।